वेलकम डियर स्टुडेंट्स मैं जयश आप सबका मेरे यूटूब चैनल जयश पाथफाइंडर वेटो सक्सेस में आपका स्वागत करता हूँ जवार नोधे विद्याले इंटरंस एक्जाम क्लास 6, क्लास 9 और क्लास 11 की सभी महत्वपूरुन जानकरे जानने के लिए आज ही मेरे यूटूब चैनल जयश पाथफाइंडर को सबस्क्राइब करें और वीडियो क्लास पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें शेर करें और वीडियो को अंत तक देखिए चले तो स्टार्ट करते हैं जभारनो देविद्यले इंटरंस एक्जाम 20-22 क्लास 6 का आज का वीडियो क्लास स्टुडेंट्स आज के वीडियो क्लास में हम मैच सब्जेक्ट का बहुत ही इंपोर्टन टॉपिक पढ़ने जा रहे हैं मैच सब्जेक्ट में इस इंपोर्टन टॉपिक का बहुत ही जादा इंपोर्टनस है क्योंकि इस टॉपिक के बेसिस पे जवारनो देविद्यले इंटरंस एक्जामिनेशन में हर साल एक नएक क्वेशन्स पूछा जाता है तो आज का जो टॉपिक है वो आपको स्प्रिंग पे दीख रहा होगा टॉपिक का नाम है डिविजिबिलिटी टेस्ट सो डिविजिबिलिटी टेस्ट का बहुत ही जादा इंपोर्टनस है मैथेमेटिक्स में क्योंकि कभी भी अगर हमसे पूछा जाया है कि ये नंबर इस नंबर से डिविजिबल है क्या मतलब गिवन नंबर किसी गिवन नंबर से डिविजिबल है क्या तो वहाँ पे हम डिव करते हुए कि given number given number से divisible है या नहीं है तो चलिए आज का mathematics का topics divisibility test को यहाँ पे start करते है so students यहाँ पे सबसे पहली हमारी divisibility test आती है one की so divisibility test of one what is divisibility test of one one का divisibility test क्या है so आप यहाँ पे देख सकते है all numbers are completely divisible by one इसका मतलब है कि जितने भी number exist करते है उन सभी numbers को one से complete division होता है इसमें कोई भी doubt नहीं है बहुत ही easy divisibility test है one की one से सभी numbers को division होता है और one से सभी numbers divisible है all numbers are completely divisible by one तो यहाँ पे हम example देख सकते है example आप कुछ भी ले सकते है मैंने यहाँ पे कुछ गिने चुने दो तीन examples लिए है इसके divisibility test के one के बारे में यहाँ पे first example है 56 56 is divisible by one 137 137 is also divisible by one next example है 9,789 9,789 is also divisible by one next example है 11 11 is also divisible by one next example है 2,34,567 यह number भी completely divisible है one से next example है 675 675 भी यहाँ पे one से completely divisible है so students यहाँ पे मैं बहुत ही easily आपको बताना चाहूंगा कि जितने भी number exist करते है mathematics में सभी के सभी one से completely divisible होते है क्योंकि यह divisibility test है one का ऐसा one से सभी के numbers divisible होते है कोई भी ऐसा number नहीं है जो one से divisible नहीं है अब आप 56 को ही ले लो अगर one से आप 56 को divide करते हो okay one से आप 56 को divide करते हो तो यहाँ पे one से 56 को complete division हो जाएगा यहाँ पे next example है example number 3,4,5 and 6 यहाँ पे कोई भी एक example ले लो आप हम लेते हैं 9,789 अगर इस number को आप one से divide करते हो तो यह भी यहाँ पे completely divisible हो जाएगा मतलब जितने भी number exist करते हैं सभी के सभी one से completely divisible होते है तो यह था हमारा आज का divisibility test of one का rule ओके students आज के वीडियो क्लास में आगे बढ़ने से पहले मैं आपको जवार नोवदे विद्याले entrance exam 20-22 के लिए एक बहुती महतुपूर्ण बुक के बारे में बताना चाहूंगा इस बुक का नाम है जवार नोवदे विद्याले entrance exam 20-22 study guide for class 6 जैसे की आप वीडियो के स्क्रीन पे देख पा रहे होगे बुक कुछ इस तरीके से दिखती है यहाँ बुक अगरवाल exam card publication की है अगरवाल publication एक बहुती well-known publication है यह बुक जेनवी exam clear करने के लिए sufficient बुक है इस बुक में detail 30 part दिया गया है साथ ही सभी previous year questions भी दिए गया है और practice के लिए important questions भी दिए गया है इस बुक में maths, mental ability और language तीनों portion दिए गया है साथ ही previous year solved paper भी यहाँ पे दिया गया है और practice के लिए तीन practice talk भी दिए गया है इस book को आप online भी खरीच सकते है वीडियो के नीचे description box में link दी गई है link को click करके आप 15% discount पर इस book को खरीच सकते है students इस book में एक बहतरी चीज ये है कि यहाँ पे previous year questions के questions की analysis भी दी गई है जहाँ पर topic आपको बताया गया है कि किस year में किस topic पे कितने questions पूछे गई है तो students examination crack करने के लिए ये बहुत ही important book है अगरवाल publication की तो आप इस book को खरीच सकते है link को click करके 15% discount पर आप ये book खरीच सकते है तो देर ना करते हुए जल्दी ही इस book को खरीदिये और JNV exam को clear करके नवदे विद्दाले में पढ़ने का अपना सपना पूरा कीजिए अब हम देखते है divisibility test of 2 आप यहाँ पे देख सकते है all even numbers are completely divisible by 2 all even numbers are completely divisible by 2 सभी के सभी even numbers 2 से completely divisible होते है यही हमारा divisibility test of 2 का rule है यहाँ के examples क्या है first example है हमारा 56 second example है हमारा 138 अब यहाँ पे यह हम अब कैसे पता चलेंगा कि कौन सा number 2 से divisible है यह नहीं है मतलब even numbers हम कैसे पता करेंगे तो यहाँ पे मैं आपको यह चीज़ भी बताऊंगा even number हम किस तरीके से पता करेंगे how to know which numbers are even numbers हम कैसे पता करेंगे कि दिया हुआ question का number even number है यह नहीं है मतलब given number question का even number है यह नहीं है तो कैसे पता करेंगे इस तरीके से पता करेंगे in any number if last digit is 0, 2, 4, 6, 8 then that number is even number अगर किसी भी number में last digit अगर किसी भी number में last digit 0, 2, 4, 6, 8 है तो यह number even numbers बन जाते हैं तो यहाँ पर even number के मैंने कुछ examples यहाँ पर आपको note down करके दिये है यहाँ पर first example है 10 10 के unit plus पर 0 है मतलब last digit 0 है इसलिए 10 even number है next example है 22 22 का unit plus पर 2 है और last digit मतलब 2 है इसलिए वो भी 22 यहाँ पर even number बन जाएगा 54 example last digit 4 है तो यह even number बन जाएगा 456 तो यह भी even number बन जाएगा क्यूंकि इसका last digit जो है वो है 6 next example भी यहाँ पर दिया गया है इसका भी जो last digit है वो even number है इसके बाद में भी next example दिया गया है 1,000, 1,000 का last digit जो है वो 0 है तो यह भी यहाँ पर even number कहलाएगा मतलब जिस भी number के last digit में 0, 2, 4, 6, 8 ये number होंगे वो सभी के सभी numbers even numbers कहलाएंगे तो students I hope आपको पता चल गया होगा कि even numbers हम किस तरीके से पहचानेंगे So हमारा divisibility test of 2 का rule यही कहता है जो भी numbers even numbers है वो सभी के सभी even numbers 2 से completely divisible है अगर given number even number नहीं है तो वो 2 से divisible नहीं होंगे अब यहाँ पर हम examples देखेंगे अब यहाँ पर हम क्या देखेंगे examples So हमारा first example है 56 56 का last digit क्या है 56 का last digit है 6 और 6 अगर 56 का last digit में है तो 56 यहाँ पर even number है मतलब 56 यह number divisible है 2 से Okay students next example है 138 138 का last digit है वो है 8 So यहाँ पर भी 138 even number हो जाएगा Means it is divisible by 2 Next example है हमारा 42,980 Next example क्या है हमारा 42,980 यहाँ पर जो last digit है वो last digit है 0 Okay तो यह 42,980 even number बन जाएगा और even number 2 से completely divisible होता है So number 42,980 completely divisible by 2 Okay students So students आज के video class में मैंने आपको divisibility test पढ़ाया मैंने आपको जो भी divisibility test आज के video class में पढ़ाया है उसके basis पे मैं आपको यहाँ पे कुछ questions होवर के लिए देने वाला हूँ इन questions को आपको read करना है वीडियो को pause करके इन questions को आपको read करना है Question के options को observe करना है और question के answers आपको video के नीचे comment section में जाके comment box में question number के साथ में आपका answer comment करके देना है जिस भी question के answer जिस भी students के correct रहेंगे उनको मेरी तरफ से एक like और एक heart मिलेगा So question को अच्छे तरीके से observe कीजिए, options को अच्छे तरीके से observe कीजिए और question को solve कीजिए तो यह है हमारा आज की video class का first question Which of the following number is divisible by 1? Option A 57, Option B 189, Option C 2389, Option D all of these आज की video class का next question है homework के लिए that is question number 2 Which of the following number is divisible by 2? Option A 57, Option B 189, Option C 2380, Option D 11 So students यह जो two questions है homework के लिए यह इसको आपको solve करना है और इनके answer वीडियो के नीचे comment section में जाके comment करके post करना है So students आज का video class अगर आपको पसंद आया होगा, helpful लगा होगा, अच्छा लगा होगा, informative लगा होगा तो please video को like कर दीजे, साथी साथ video को share भी कर दीजे और इसी तरीके के mental ability, maths और language के video classes के लिए मेरे channel Jayash Pathfinder को subscribe कर दीजे, thank you students झाल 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 झाल